So yes, welcome to electrical department. Indian Space Research Organisation ISRO Government of India की तरफ से रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है फॉर 2024। यस, यहाँ पर फ्रेशर्स अप्लाई कर सकते हैं, ऑल इंडिया एलिजिबल है। Full time permanent job vacancy निकाली गई है, जहाँ पर मल्टीपल पोजीशन के लिए वैकेंसी है। डिप्लोमा, डिग्री व आईटीआई के सारे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आया है तो स्पेसिफिक ब्रांच डिसाइड नहीं है। चलिए हम डाइविंग करते हैं डायरेक्ट वैकेंसी के मेन पीडीएफ पर। यहाँ पर देख सकते हैं अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। आप इस नोटिफिकेशन को वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। Government of India department of space की तरफ से ये वैकेंसी है। इसरो का ही डिपार्टमेंट है hfsc यानी कि ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर, इनकी तरफ से रिक्रूटमेंट निकाला गया है। यहाँ पर देख सकते हैं 18 सितंबर को ये वैकेंसी रिलीज की गई है। अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन आना बाकी है। एडवर्टाइजमेंट नंबर देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है। डायरेक्ट बात करते हैं कौन कौन सी पोजीशन के लिए यहाँ पर वैकेंसी निकाली गई है। तो यहाँ पर जो वैकेंसी है मेडिकल ऑफिसर की वैकेंसी है। इसके बाद यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर यानी कि डिग्री वालों के लिए like higher educational qualification requirement है, इसमें एमबीबीएस वगैरह। साइंटिस्ट की वैकेंसी है, एमई एमटेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जो डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी है, टेक्निकल असिस्टेंट की पोजीशन के लिए वैकेंसी है जो कि Junior Engineer के इक्विवेलेंट होता है और इसमें टोटल 28 28 वैकेंसी निकाली गई है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो फर्स्ट क्लास आपके पास डिप्लोमा है, इंजीनियर यानी कि किसी भी ब्रांच से, अभी ब्रांच इसमें स्पेसिफिक ब्रांच नहीं दिया गया है। फुल नोटिफिकेशन आएगा तो क्लियर हो जाएगा कौन कौन सी ब्रांच के लिए वैकेंसी है। एज क्राइटेरिया की बात करें तो मिनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम 35 साल है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। लेवल 7 का आपको इसमें सैलरी देखने को मिलेगा। इन हैंड सैलरी आपको जो मिलेगा इसमें 57 टू 58,000 पर मंथ आपको इसमें सैलरी देखने को मिलेगा। साइंटिफिक असिस्टेंट की वैकेंसी है यहाँ पर, इसमें अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है बीएससी में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज क्राइटेरिया 18 टू 35 रखा गया है और लेवल 7 का आपको सैलरी देखने को मिलेगा। Technician-B वालों के लिए यहाँ पर बम्पर भर्ती है, आईटीआई वालों के लिए टोटल 43 वैकेंसी निकाला गया है। इसमें अगर आपने टेंथ के बाद आईटीआई किया है एनटीसी या फिर एनएसी एनसीवीटी से तो आप इसमें एलिजिबल हैं। एज क्राइटेरिया इसमें भी 18 साल मिनिमम और मैक्सिमम 35 साल रखा गया है। लेवल 3 का आपको इसमें सैलरी देखने को मिलेगा। इसके बाद यहाँ पर ड्राफ्ट्समैन बी की वैकेंसी है, इस, इसमें भी आईटीआई वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। टोटल 13 वैकेंसी है ड्राफ्ट्समैन की, एज क्राइटेरिया सेम रखा गया है। असिस्टेंट की वैकेंसी है, यहाँ पर 5 वैकेंसी निकाली गई है। आपने अगर ग्रेजुएशन कर रखा है और 60% मार्क्स है, सीजीपीए की बात करें तो 6.32%, 6.32 अगर सीजीपीए है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। मिनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम 28 साल रखा गया है और आपको इसमें लेवल 4 का सैलरी देखने को मिलेगा। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ दी गई है, कुछ वैकेंसीज हैं जो कि रिजर्व्ड हैं और जो कैटेगरी वाइज हैं उसमें रिजर्व हैं, ठीक है, उसको आप लोग देख लीजिएगा। बाकी आप लोग इसमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। 19 सितंबर 2024 से इसमें ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट हो जाएगा। अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है आप इसमें अक्टूबर तक आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। एप्लीकेशन फीस की बात करें, इसमें मिनिमम एप्लीकेशन फीस लगता है। अभी इसका फुल नोटिफिकेशन नहीं आया है, जैसे इसका फुल नोटिफिकेशन आएगा हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म कर देंगे। तो जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड हैं और एलिजिबल हैं जरूर से अप्लाई कीजिएगा। जैसे ही अप्लाई लिंक स्टार्ट होगा आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में केवल इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।